नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। एक स्टैंडर्ड के क्वेश्चंस के साथ में हम आपके लिए वीडियो नोट लेकर आए हैं, जिसमें हम इन प्रश्नों की बात तो करेंगे, साथ ही इनके सही जवाब भी आपको विस्तार पूर्वक बताएंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो नोट, जिसमें हम प्रश्नों की चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न है आपके सामने दोस्तों, कौटिल्य की दृष्टि से निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? पहले तो हमें प्रश्न को ढंग से पढ़ना है कि कौन सा कथन सही है या सही नहीं है, क्या पूछा जा रहा है। पूछा जा रहा है कौन सा कथन सही नहीं है। अब हमारे सामने चार कथन हैं, एक एक को हम आराम से देख लेते हैं। वे राजनीतिक अर्थशास्त्र को एक स्वतंत्र विषय बनाने वाले प्रथम व्यक्ति थे। उन्होंने राजनीति के एक ऐसे सिद्धांत का प्रतिपादन किया जो राज व्यवस्था के प्रत्यक्ष व्यवहारिक सरोकारों से संबंधित था। उन्हें नीतिशास्त्र परंपरा का संस्थापक होने का श्रेय दिया जाता है। पहली बार उन्होंने भारत में एक सुदृढ़ राजनीतिक नियंत्रण की जरूरत पर जोर दिया था। तो इसमें कौन सा सही नहीं है? तो दोस्तों इसमें उन्हें नीति शास्त्र परंपरा का संस्थापक होने का श्रेय दिया जाता था, ये यहाँ पर सही नहीं है। हालांकि अर्थशास्त्र को एक स्वतंत्र विषय बनाने वाले प्रथम व्यक्ति थे, बात सही है। उन्हें, उन्होंने राजनीति के एक ऐसे सिद्धांत का प्रतिपादन किया जो राज व्यवस्था के प्रत्यक्ष व्यवहारिक सरोकारों से संबंधित था, ये भी सही है। उनकी रचना है अर्थशास्त्र। पहली बार उन्होंने एक सुदृढ़ राजनीतिक नियंत्रण की जरूरत पर भी जोर दिया था। तो महान भारतीय प्रशासनिक चिंतक है कौन? कौटिल्य। महान भारतीय प्रशासनिक चिंतक है कौटिल्य। कौटिल्य ने राजनीति अर्थशास्त्र को, राजनीतिक अर्थशास्त्र को स्वतंत्र विषय बनाने का जो काम किया, उस दृष्टि में ये पहले व्यक्ति थे। पहली बार इन्होंने भारत के, भारत में एक सुदृढ़ राजनीतिक नियंत्रण की जरूरत पर भी जोर दिया। हालांकि नीति शास्त्र वाली बात यहाँ पर फिट नहीं होती। और इनकी जो प्रसिद्ध कृति है वो कौन सी है? अर्थशास्त्र। कौटिल्य को चाणक्य या विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं। RPSC 1st grade school lecturer में ये भारतीय राजनीतिक विचारकों के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ हमें समझ में आई है। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर दो। ध्यान से देखिए प्रश्न क्या कहता है। निम्नलिखित में से किसने कहा कि रिपब्लिक इस कारण से एक आदर्श राज्य की तस्वीर नहीं देता कि यह एक रोमांस है, बल्कि प्लेटो चाहते थे कि यह भलाई के विचार पर एक वैज्ञानिक आक्रमण की शुरुआत बने। ये कथन किसका है? ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर जो बातचीत की गई है ये रिपब्लिक ग्रंथ के बारे में बातचीत की गई है। अब रिपब्लिक ग्रंथ किसका है? रिपब्लिक प्लेटो का है। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो कहा गया है, पहले तो इसका राइट आंसर सुन लीजिए। ये डनिंग महोदय ने ये बात कही है। किसने कही है? डनिंग महोदय ने कही है। प्रसिद्ध अमेरिकी इतिहासकार, राजनीतिक इतिहासकार है कौन? डनिंग महोदय। अमेरिकी इतिहासविद है और राजनीतिक इतिहासकार है डनिंग। इन्होंने कहा कि रिपब्लिक इस कारण से एक आदर्श राज्य की तस्वीर नहीं देता कि यह एक रोमांस है, बल्कि प्लेटो चाहते थे कि यह भलाई के विचार पर एक वैज्ञानिक आक्रमण की शुरुआत बने। ठीक है, तो ये डनिंग महोदय ने कहा। और डनिंग महोदय की एक प्रसिद्ध रचना है history of political theories ancient and medieval, nineteen two to twenty, उन्नीस सौ दो से उन्नीस सौ बीस। ठीक है, तो history of political theories ancient and medieval ये डनिंग की रचना है। और डनिंग ने प्लेटो की रचना रिपब्लिक के बारे में ये बात कही है कि प्लेटो तो चाहते थे कि भलाई के विचार पर एक वैज्ञानिक आक्रमण की शुरुआत बने, लेकिन ये एक रोमांस है। किसने कहा? डनिंग ने। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। ये प्लेटो वाले जो पाश्चात्य राजनीतिक विचारक हैं, उसमें प्लेटो वाले चैप्टर में आप ये ऐड ऑन कर लीजिएगा, उसको नोट कर लीजिएगा जहाँ भी आपके नोट्स हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न क्या कहता है, देखिए, निम्नलिखित में से किसने कहा कि काल के क्रम में राज्य परिवार या व्यक्ति के बाद आता है, लेकिन प्रकृति के क्रम में उनसे पहले आता है? ये कहा है दोस्तों अरस्तु ने। किसने कहा है? अरस्तु ने। ये भी हो जाएगा, ये सी हो जाएगा। अरस्तु महोदय ने कहा है कि राज्य जो है परिवार या व्यक्ति के बाद आता है। किस क्रम में? काल के क्रम में, लेकिन प्रकृति के क्रम में उनसे पहले आता है। राजनीति विज्ञान का जनक कौन है? तो राजनीति विज्ञान का जनक भी अरस्तु ही है। ठीक है, राजनीति विज्ञान का जनक कौन है? अरस्तु। तो अरस्तु ने कहा है यदि हम काल के क्रम में देखें, समय के क्रम में देखें, तो राज्य परिवार या व्यक्ति के बाद आता है, लेकिन प्रकृति के क्रम में देखें तो पहले आता है। तो अरस्तु भी, अरस्तु भी प्लेटो की तरह ही राज्य को एक सावयवी संस्था मानता है। क्या मानता है राज्य को? सावयवी संस्था, सावयवी संस्था मानता है। और अरस्तु की जो रचना है वो कौन सी है प्रसिद्ध? पॉलिटिक्स।
कौन सी है? पॉलिटिक्स, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो ये कथन अरस्तु का है और अरस्तु ने भी राज्य को प्लेटो की तरह सावयवी रूप में माना और अरस्तु की प्रसिद्ध रचना है पॉलिटिक्स। काल के क्रम में राज्य परिवार या व्यक्ति के बाद आता है, लेकिन प्रकृति के क्रम में राज्य परिवार या व्यक्ति से पहले आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। रूसो के ऊपर है ये प्रश्न। रूसो के लिए निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? कौन सा यहाँ पे बात सही नहीं है रूसो के लिए? पहला देखिए, व्यक्ति के आत्मप्रेम जो उसकी वास्तविक जरूरतों की पूर्ति करता है सिर्फ गौरव बनने के लिए, वर्ण करने के लिए निमित्त है। ठीक है, गौरव बनने के लिए नहीं, वर्ण करने के लिए भी निमित्त है। गौरव सहानुभूति से असंगत बन जाता है। गौरव सहानुभूति से असंगत बन जाता है। गौरव से सभी बुराई उत्पन्न हुई है। गौरव से सभी बुराई उत्पन्न हुई है। गौरव तर्क को उत्प्रेरित नहीं करता। तो ये वाला जो लास्ट कथन है ये रूसो के मायने में ये सही नहीं है, तो इसमें आंसर तो हो जाएगा डी। अब हम समझते हैं इस बात को। देखिए, रूसो का पूरा नाम था जीन जैक्स रूसो, ठीक है। इनके अनुसार ये है कि रूसो ने विज्ञान और कला के विकास में मनुष्य की नैतिकता का नैतिकता का विनाशक बताया था। भाई विज्ञान और कला के विकास यदि होता है, यदि विज्ञान का भी विकास होता है और कला का भी विकास होता है, तो रूसो कहते हैं कि यहाँ पर मनुष्य की नैतिकता का विनाश हो जाएगा, ठीक है। तो रूसो की जो रचना है वो भी आपको ध्यान में रखनी है, the social contract, the social contract, ठीक है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट और एमिल, एमिल भी इसकी रचना है, ठीक। तो यहाँ पर गौरव की बात करी गई है, गौरव सहानुभूति से संगत बन जाता है, गौरव से सभी बुराई उत्पन्न होती हैं, ये सभी रूसो से संबंधित हैं। और रूसो का जो ये है कि गौरव तर्क को उत्प्रेरित नहीं करता, ये वाला कथन यहाँ पर गलत हो जाता है। जॉन जिक्स रूसो ये कहते हैं कि यदि विज्ञान और कला का विकास होता है तो मनुष्य की नैतिकता का विनाशक बनते हैं। द सोशल कॉन्ट्रैक्ट और द एमिल इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। नेक्स्ट प्रश्न पे चलिए। कथन और कारण वाले प्रश्न है यहाँ पर। तो देखिए कथन क्या है और कारण क्या है। कथन है दोस्तों, जे एस मिल के लिए इच्छा शक्ति राज्य सहित सभी संस्थाओं का आधार है। जे एस मिल के लिए इच्छा शक्ति राज्य सहित सभी संस्थाओं का क्या है, आधार है। इच्छा शक्ति न केवल संख्या पर निर्भर है बल्कि इसका एक गुणवत्ता परक आधार है और वह इच्छा शक्ति जो संस्थाओं को बनाती है विश्वास का रूप ले लेती है।
ठीक है, तो ये देखिए आप जे एस मिल के बारे में जब आपने पढ़ा होगा तो जे एस मिल की एक प्रसिद्ध कृति है ऑन लिबर्टी, ऑन लिबर्टी, ठीक है, ये जे एस मिल की प्रसिद्ध कृति है। ओके, अब देखिए इसमें हमने जब कथन और कारण को जब हम स्पष्ट रूप से देखते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक, ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है। अब बात करते हैं जे एस मिल के लिए इच्छा शक्ति राज्य सहित सभी संस्थाओं का आधार है, क्योंकि इच्छा शक्ति न केवल संख्या पर निर्भर है बल्कि इसका एक गुणवत्ता परक आधार है और वह इच्छा शक्ति जो संस्थाओं को बनाती है और विश्वास का रूप ले लेती है। तो ये कथन और कारण बिल्कुल सही है। जे एस मिल की प्रसिद्ध कृति ऑन लिबर्टी है। इसके अंतर्गत जे एस मिल इस बात को हमारे सामने रखते हैं कि इच्छा शक्ति राज्य सहित सभी संस्थाओं का आधार है। तो इच्छा शक्ति जो है वो राज्य सहित सभी संस्थाओं का क्या होता है दोस्तों, आधार होता है। तो हमें कथन और कारण देखने से स्पष्ट होता है कि कथन ए कारण आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या करता है। तो दोस्तों इसी प्रकार से हम आपके सामने आने वाले दिनों में प्रश्न लाते रहेंगे। आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। प्लेलिस्ट ऑप्शन में जाके चैनल में आप देख सकते हैं राजनीति विज्ञान के आपके लिए कितने महत्वपूर्ण छोटे-छोटे वीडियो नोट पड़े हुए हैं, आप उनको ज़रूर देखें, जो कि दो से तीन साल के दौरान में मैंने आपके लिए लगातार पोस्ट की हैं, आप उनको ज़रूर देखें। आने वाले दिनों में वन लाइनर इस प्रकार के प्रश्न हम आपके लिए समय-समय पर अपडेट करते रहेंगे, जैसे जैसे हमें समय मिलता रहेगा। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। Thank you so much.